नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोहित और आप देख रहे हैं beegroo Music Series। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी का thank you करता हूं जिन मेरे भाइयों ने मुझे सपोर्ट किया था। अपने यूट्यूबर भाइयों को भी मैं thank you बोलता हूं और अपने जो व्यूवर्स हैं, अपने दोस्त हैं, अपने भाई हैं जिन्होंने रीट्वीट किया था, तो उनका भी तहे दिल से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। तो अपना चैनल वापस आ गया है, ये वीडियो अपने पुराने पुराने वाले चैनल पे ही है अभी। तो आज मैं आपके लिए एक कुछ अलग वीडियो लेके आया हूँ। ऑडियो लाइन का जो अपनी Audio Industry है, सबसे बड़ा झूठ मैं आप लोगों के सामने वो लेके आया हूँ। इसका जो आप लोगों को दिखाया जाता है वैसा कभी कुछ होता ही नहीं है। तो जैसे कि आज हम बात करेंगे amplifier के बारे में। तो amplifier से पहले मैं आप लोगों को subwoofer के बारे में बता दूं। subwoofer ले लो, amplifier ले लो, एक ही बात है दोनों में, क्योंकि कंपनियां जो होती हैं इनकी कभी भी एक्चुअल पावर को सामने नहीं दिखाती कभी भी। जो इनकी ट्रू पावर होती है उनको कभी भी सामने कंपनी दिखाएगी ही नहीं आप लोगों को। तो जैसे कि आपका jbl का होता है 1400 वाट, उसकी पावर जो ट्रू पावर होती है वो 300 वाट आरएमएस होती है। कंपनियां हमेशा आपको पीक दिखाती हैं, पीक पावर दिखा के आपका मन उसको देख के ललचाता है और आप उसको ख़रीद लेते हो। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, आप सोनी का 4 चैनल amplifier लेते हो, ठीक है, उसके ऊपर लिखा होता है 1000 वाट। क्या वो 1000 वाट है? वो आपको, अब वो अपनी जगह सही है, आप कुछ भी नहीं बोल सकते उनको, कोई कुछ गड़बड़ वाली बात है ही नहीं है उसमें। उन्होंने 1000 दिखा रखा है, वो 1000 क्या है? वो 1000 उनकी पीक पावर है। पीक पावर का क्या लेना देना होता है किसी से, कोई मतलब नहीं है। तो जो पावर होती है ट्रू होती है आरएमएस। अब जैसे आपका वो सोनी का 1000 वाट का amplifier है 4 चैनल, उसकी जो ट्रू पावर, टोटल पावर होती है वो 350 तक होती है, क्योंकि वो साठ से 70 वाट आरएमएस पर चैनल होता है, 60 से 70 वाट पर चैनल होता है आरएमएस, और आपको वो शो कर दिया है 1000 वाट, वो आपको पीक शो कर दी है उसकी। ऐसे ही अभी मेरे पास बहुत सारी कॉल आती है मुझसे जब subwoofer मंगाते हैं लोग, तो मैं हमेशा एक चीज़, देखो भाई मैं सामान देने में विश्वास नहीं रखता, सबसे पहले मैं रिक्वायरमेंट पूछता हूँ, चीज़ें क्या हैं आपके पास, आप कहाँ पे इसको चलाओगे। जैसे ही मैं कोई subwoofer देता हूँ, कोई हैवी subwoofer, तो मैं amplifier पूछता हूँ। तो जैसे मैंने 1000 वाट का amplifier सॉरी subwoofer दिया, तो जो हमारे चाइनीज़ amplifier आते हैं ना, ये वी बारह वगैरह के, इनके ऊपर लिखा होता है अठहत्तर सौ वाट, पचहत्तर सौ वाट ये लिखा होता है। और मैं बोलता हूँ हज़ार वाट का subwoofer, वो बोलते हैं कि भाई वो फोर चैनल होते हैं, टू चैनल, बोलते हैं कि भाई इससे तो उड़ जाएगा ये subwoofer हमारा उस amplifier से। मेरे को हंसी भी आती है और फिर मेरे को ये भी थोड़ा सा लगता है कि भाई थोड़ी सी नॉलेज की कमी है जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। और मैंने दुकानदारों को भी ये देखा है कि उनको नहीं पता, वो भी वही चीज़ उनको सेम बोलते हैं। तो यही चीज़ मैं आपको लोगों को बताना चाह रहा हूँ कि जो देखो, जो हमारे हाई एंड ब्रांड है उनमें ये नहीं होता, उनमें ट्रू दी गई होती है, उनके amplifier के ऊपर ही लिखा होता है। जो हमारे बड़े subwoofer, बड़े amplifier जो होते हैं उनके ऊपर ट्रू दिया होता है। लेकिन जो हमारे छोटी मोटी कंपनियां हैं जैसे jbl, Sony, Pioneer, ये एरा वगैरह, तो इनके ऊपर नहीं होता। ये लिख के दे देती हैं आपको कि इतने वाट का है, बट वो एक्चुअल में जो उनकी ट्रू पावर होती है वो आपसे छुपा ली जाती है। छुपाते भी नहीं है उसको, वो अपने जो बुकलेट होती है उसके अंदर लिख देते हैं या अपने बॉक्स के ऊपर लिख देंगे। आप लोग उसको नहीं पढ़ते, बस amplifier के ऊपर जो लिखा है आप वो पढ़ लेते हो। ऐसे ही subwoofer की जो डस्ट कैप होती है उसके ऊपर चौदह सौ लिख देंगे, बट मैग्नेट के नीचे तीन सौ लिखेंगे। ये सबसे बड़ा झूठ है, ऑडियो लाइन का सबसे बड़ा झूठ है। और हमारे home theater में भी आप लोगों ने ऐसे ही देखा होगा, पी एम पी ओ लिख देते हैं कि इतनी पावर के, आप देख के अरे यार ये तो पैंतीस सौ वाट का है, अरे यार ये तो इतने, एक्चुअल में होता वो सौ वाट का भी नहीं है। ये सबसे बड़ा झूठ है, ये आप लोगों को समझना होगा, ये तभी समझ में आएगा आप लोगों को। ये बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए। देखो नॉलेज की बात होती है सारी, थोड़ी थोड़ी करके ही सबको नॉलेज आती है, कोई एकदम से नहीं बन जाता कि हाँ मुझे एकदम से सब कुछ आ गया, धीरे धीरे सबको समझ में आता है। तो ऐसे ही आप लोगों को भी धीरे धीरे समझ में आएगा। ट्रू पावर क्या होती है, आरएमएस होती है हमारी, और कंपनियां हमेशा हमें ट्रू नहीं दिखाती, वो हमें पीक पावर दिखाती है। जो पीक होती है उनकी, वो पावर उनको अब हमारे amplifier के बाहर शो कर देती है, जिससे आप सोचते हो कि हमारा amplifier या subwoofer बहुत पावरफुल है। तो ये एक सबसे बड़ा झूठ है, तो आप लोग भी समझो। अब बात करते हैं amplifier की। देखो मैं जल्दी एक वीडियो बना दूंगा, डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक दे दूंगा कि जो अच्छे अच्छे amplifier इस टाइम मार्केट में अवेलेबल हैं, जिनको आप ले सकते हो अच्छे प्राइस में। अमेज़ोन का लिंक डाल दूंगा मैं, वहाँ से आप उनको परचेज़ कर सकते हो। तो दोस्तों एक बार फिर मैं thank you बोलना चाहूँगा जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक करना, बुरी लगे तो डिसलाइक करना। जो मेरे नए भाई हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए आप लोगों से अलविदा लेता हूँ, बाय बाय।